करें नाम कारेंगे टूलबार कर अब हम सीख़ेंगे कुलिक एसे दूलबार को कैसे यूज कर सकते हैं ड्राइंग शेव करने तो शेव आज हम लोग यहां से करेंगे एंड ड्राइंग को प्रिंट करना है प्लोट करना है तो हम लोग इस बटन को प्रेस करेंगे हम लोग ने अंडू करना है तो हम लोग इस बटन को प्रेस करेंगे then pull down यहां पर हम ख्लिक करेंग एरो के निसान पर तो हमारे पास pull down window हमारे पास open हो जाएगी इसके अंदर के अगर हमने quick access toolbar के अंदर कोई और command अगर हमने add करनी हो स्पोच कीजिए मुझे यहां पर workspace add करना है तो workspace हमारा add हो जाएगा या फिर हम लोग ने plot preview या फिर property हम लेड़ करनी है तो property यहां पर add हो जाएगा अगर मुझे remove करना है तो मैं उसी command पर right click करेंगे and then remove from the quick access toolbar now right click and remove from the quick access toolbar ऐसे हम remove भी कर सकते हैं अब ही हमने देखा right click करके हम लोग remove from quick access toolbar से command को remove कर सकते हैं otherwise हम लोग pull down window के अंदर जाएगे हम लोग यहां पर check mark है हम लोग check mark पर दोबारा click करेंगे uncheck हो जाएगा और हमारी command वहां से remove हो जाएगी like this one अगर हम दोबारा add करना चाहते हैं the same process हम लोग यहां पर दोबारा click करेंगे दोबारा से workspace match properties हम लोग ने से remove करने हैं तो हम लोग यहां से remove भी कर सकते हम click करेंगे and more commands अगर जो कोई command है हमारे पास वो लेकिन यहां पर listed नहीं है तो more commands में हम लाएंगे more command में यहां पर हमारे पास autocad के इंद जितनी भी command से सारे की सारे लिस्टीड है यहां पर इन में से कोई भी command अगर मुझे quick access toolbar में चाहिए तो मैं यहां पर command को select करूँगा and drag and drop in quick access toolbar यहां पर हम drop कर देंगे दिसमें image adjust right click then again remove and ok अब है हमारे पास अगर यहां से कोई ribbon से कोई command है जो हम लोग quick access toolbar में चाहते हैं तो हम right click करेंगे command के ऊपर and add to quick access toolbar अब यहां से अगर हम यहां पर add करते हैं तो line command हमारी quick access toolbar के अंदर add हो जाएगी this one circle मुझे करना है right click and quick access toolbar rectangle right click and add to quick access toolbar like this one and if you want to remove it, right click and remove the quick access toolbar यह हम लोग ऐसे remove भी कर सकते हैं next है हमारे पास hide menu bar menu bar को अगर हम लोग hide करना है हम लोग यहां से कर सकते है menu bar हमारे पास अब नहीं show हो रहा है को यह hide हो चुका है अब हम करेंगे show menu bar हमारे पास menu bar दबार ऐसे show हो जाएगा next है हमारे पास show blow the ribbon अगर हम लोग quick access toolbar को ribbon के नीचे show करना जाते तो हम लोग इस बटन को प्रेस करेंगे and वार जो quick access toolbar है वो ribbon के नीचे show हो जाएगा then again one two show above the ribbon यह हमारे पास उपर show हो जाएगा इस तरीके से हम quick access toolbar corporate कर सकते हैं